जय हिंद दोस्तों, आज हम भारतीय राजव्यवस्था के अंतर्गत CHAPTER 20 देखेंगे, जिसमें केंद्रीय मंत्रिपरिषद के बारे में समझेंगे। ठीक है, Central Council of Ministers. देखिए ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। सबसे हमारा जो सरकार का सबसे मेन जैसे जो नीति बनाने वाले जो एक ग्रुप होता है ना, नॉर्मल भाषा में अगर हम लोग बोले तो, तो ये है। ठीक है, जो mantriparishad है ना, वो एक ग्रुप है जिसके कारण से पूरा सरकार उसी के बनाए गए नीतियों और मैनेजमेंट से चलता है। ठीक है, तो आज हम mantriparishad के बारे में पढ़ेंगे। देखिए इसमें सबसे पहले आप याद रखेंगे कि संसदीय व्यवस्था जो है वो ब्रिटिश मॉडल पर आधारित है। ठीक है, और जो mantriparishad है वो जो राजनीतिक और प्रशासनिक व्यवस्था का जो पूरा देख रेख करेगा, लेकिन उसका जो मुख्य व्यक्ति होगा वो प्रधानमंत्री होगा, यानी कि प्रधानमंत्री के द्वारा नेतृत्व किया जाएगा। mantriparishad के बारे में केवल दो आर्टिकल इसमें है, एक है चौहत्तर, एक है पचहत्तर। ठीक है, चौहत्तर और पचहत्तर हम लोग पहले भी देख चुके हैं, एक बार फिर से यहाँ पे देखेंगे क्योंकि यहाँ पे ये mantriparishad से रिलेटेड चीज़ें हैं। देखिए चौहत्तर में तो ये है, हम लोग पहले भी देखे थे, mantriparishad से संबंधित है, यानी कि mantriparishad से जितने भी चीज़ें हैं वो चौहत्तर में दिया रहेगा। और पचहत्तर में जितने भी mantriparishad के व्यक्ति हैं, जो भी मंत्री हैं, मंत्रियों का नियुक्ति कैसे होगा, उनका कार्यकाल क्या होगा, उत्तरदायित्व क्या होगा, आहारताएं, शपथ, वेतन, ये सारी चीज़ें जो होंगी वो अनुच्छेद पचहत्तर में है। ठीक है, यानी कि मंत्रियों से जो संबंधित है वो अनुच्छेद पचहत्तर और mantriparishad से अनुच्छेद चौहत्तर। ये अच्छे से आप समझ गए। उसके बाद से देखते हैं हम लोग अनुच्छेद चौहत्तर को थोड़ा और विस्तार से यहाँ पे देख लेते हैं। ये सारी चीज़ें हम लोग कैबिनेट पर जो हम लोग हम लोग जो अभी mantriparishad पढ़ रहे हैं ना, उसी के अंतर्गत ये सारी चीज़ें हैं, तो हम लोग वही देख रहे हैं अभी। इसमें दो आर्टिकल हैं। ठीक है, इसमें देखिए पहला है चौहत्तर, तो हम लोग पहले इसको देखते हैं। जो अनुच्छेद चौहत्तर है उसके बारे में सबसे पहले ये लिखा हुआ है, हम लोग जानते हैं पहले से भी कि राष्ट्रपति को सहायता और परामर्श सलाह वगैरह देने के लिए एक mantriparishad होगा। ठीक है, और राष्ट्र और उसी के आधार पे पूरा राष्ट्रपति सारा काम करेंगे। लेकिन साथ में ये भी याद रखेंगे कि वो जो भी mantriparishad का जो भी सलाह होगा वो राष्ट्रपति के लिए बाध्यकारी होगा। प्लस उसमें जो भी mantriparishad जो भी वहाँ पे सलाह देती है राष्ट्रपति को, जो भी मंत्री है ना वहाँ पे सलाह जो देते हैं वो क्या होगा, न्यायालय से बाहर होगा, उसका जांच नहीं होगा, क्योंकि वो उनका अपना आंतरिक मामला है मैनेजमेंट करने का। तो ये दो चीज़ें याद रखेंगे अनुच्छेद चौहत्तर में। ठीक है, पहला ये याद रखेंगे कि राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए, ठीक है, उनकी सहायता करने के लिए जो मैनेजमेंट है, जो सरकार गवर्नमेंट जो चलाना है, उसके सलाह देने के लिए एक mantriparishad होगा, ठीक है, और mantriparishad के अनुसार से ही राष्ट्रपति काम करेंगे, ठीक है, और उसके अंतर्गत जो मंत्री हैं वो जो भी सलाह देंगे या जो भी बातचीत होगा वो न्यायालय के अंतर्गत नहीं आएगा। बस ये दो बातें आप याद रखेंगे। उसके बाद से अनुच्छेद 75 देखते हैं, ठीक है, ये है मंत्रियों से संबंधित। देखिए सबसे पहला ये है इसमें कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेंगे और फिर उसके आधार पे फिर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति, ठीक है, राष्ट्रपति करेंगे, लेकिन मंत्री प्रधानमंत्री की सलाह पर करेंगे। पहला कंडीशन ये है। दूसरा कंडीशन में आप याद रखेंगे कि प्रधानमंत्री सहित जो भी mantriparishad के जो सदस्य होंगे वो कुल सदस्यों का कभी भी 15% से अधिक नहीं होना चाहिए। एग्जाम्पल के लिए यदि mantriparishad प्रधानमंत्री के साथ मिला करके mantriparishad मतलब पूरे टोटल जो है, ठीक है, जो सदस्य हैं, ठीक है, पूरे जो अपना जैसे प्रधानमंत्री हैं उनके जो दल के जो सदस्य हैं, मान के चलो 100 लोग हैं, तो 100 लोगों में से उसका पंद्रह प्रतिशत निकालेंगे, वो पंद्रह प्रतिशत प्रतिशत ही केवल mantriparishad के सदस्य होंगे। तो यही यहाँ पे बोला जा रहा है, याद रखेंगे। ये मैं पहले भी बताया था, हम लोग जब संविधान संशोधन पढ़ रहे थे उस समय इक्यावनवा संविधान संशोधन 2003 में हुआ और उसके तहत ये चीज़ें लाई गई कि mantriparishad में 15% से अधिक व्यक्ति नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये दूसरा याद रखें। तीसरा, जितने भी संसद के सदस्य हैं उनमें अगर दल बदल, हम लोग पढ़े थे दल बदल के आधार पे, तो दल बदल के आधार पे यदि कोई भी किसी भी तरीके से दल बदल के अंतर्गत आता है तो वो उसकी सदस्यता समाप्त हो जाएगी। तो ये बातें भी अनुच्छेद 75 के अंतर्गत लिखा हुआ है, ठीक है। ऊपर से ये भी हम लोग को पता है कि जो मंत्री होंगे वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत रहेंगे, ठीक है। उसके बाद से mantriparishad लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होंगे, ठीक है। राष्ट्रपति मंत्रियों को पद एवं गोपनीयता का शपथ दिलाएंगे। ये अनुच्छेद 75 के अंतर्गत जो जो बातें हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। कोई मंत्री जो निरंतर छह माह से अधिक, हम लोग इसको भी जान रहे हैं, ठीक है, यदि वो छह माह तक लगातार वो अपना काम कर रहा है लेकिन संसद के किसी भी सदन का सदस्य अभी तक नहीं बना है, तो ऐसी स्थिति में छह माह जैसे ही कंप्लीट होता है उसका सदस्यता समाप्त हो जाएगा। तो ये भी अनुच्छेद 75 में लिखा हुआ है, यानी कि यहाँ पे आप समझ रहे हैं सभी जितने भी चीजें हैं सभी मंत्रियों के बारे में है, तो इसलिए अनुच्छेद 75 को आप याद रखेंगे, ये पूरे मंत्रियों से संबंधित आर्टिकल है। उसके बाद से मंत्रियों का जो भी वेतन भत्ता होगा वो संसद के द्वारा निर्धारित किया जाएगा। इतनी सारी चीजें अनुच्छेद 75 के अंतर्गत बताई गई हैं, ठीक है। चलिए अब आगे देख लेते हैं। अब देखिए अब यहाँ से हम लोग देख रहे हैं mantriparishad की संरचना, ठीक है, council of ministers. तो इसमें देखिए हमेशा याद रखेंगे ये जो mantriparishad में जो मंत्रियों का ना एक कैटेगरी होता है वो तीन कैटेगरी का होता है, ठीक है। ये सीन जो हो गया वो तीन है, ठीक है। तो यहाँ पे तीन प्रकार के लोग रहते हैं जो mantriparishad के अंदर, ठीक है। तो उसके बारे में हम लोग जान रहे हैं, यानी कि हम लोग अभी mantriparishad के बारे में पढ़ रहे हैं। अब उसके अंतर्गत सर, उसकी जो संरचना होती है वो सबसे पहले होते हैं कैबिनेट मंत्री, ठीक है, जिसको हम लोग मंत्रिमंडल जिसको बोलते हैं ना हिंदी में। देखिए एक mantriparishad अलग है, मंत्रिमंडल अलग है, ये दोनों में क्या डिफरेंस है इसको हम लोग अच्छे से देखेंगे जस्ट अगले पेज में, ठीक है। तो अभी देखते हैं हम लोग सबसे पहला जो इसका ग्रुप के अंतर्गत तीन तीन श्रेणी होता है, ठीक है। तो पहला देखते हैं कैबिनेट मंत्री। कैबिनेट मंत्री जो होता है वो सबसे मुख्य चीजें होती हैं, ये इन लोग सबसे मुख्य सबसे प्रमुख है सरकार के, ठीक है। देखिए कैबिनेट मंत्रियों के पास केंद्र सरकार के महत्वपूर्ण मंत्रालय होते हैं। देखिए जैसे गृह, रक्षा, वित्त, विदेशी मंत्रालय, ये जो जितना सारी चीजें जो देखे होंगे आप वो सभी कैबिनेट मंत्री हैं। देखेंगे है ना, गृह मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय करके बहुत सारे मंत्रालय हैं, तो वो ठीक है। और देखिए ये जो होते हैं ये कैबिनेट के सदस्य होते हैं, ये भी आप याद रखेंगे। इसके सद और जो भी इसका बैठक होगा उसमें भाग भी लेंगे, कैबिनेट का जो बैठक होगा उसमें भाग लेंगे, इंपॉर्टेंट चीज़ें याद रखेंगे। इनके पास सबसे महत्वपूर्ण मंत्रालय होता है गृह, रक्षा, वित्त, ये सारे मंत्रालय होते हैं। प्लस ये कैबिनेट के बैठक में भाग लेते हैं और जितने भी नियम कानून जो हैं उन उनको बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अब देखिए राज्य मंत्री, ठीक है, राज्य मंत्री में, ठीक है, राज्य ये लोग क्या होते हैं कि देखिए यहाँ पे राज्य मंत्रियों के मंत्रालय और विभागों का स्वतंत्र प्रभार इन लोगों को मिलता है, ठीक है। साथ ही उन्हें यह भी किया जा सकता है कि कैबिनेट मंत्री के सहायता के लिए भी इनको रखा जाता है, लेकिन ये कैबिनेट के सदस्य नहीं होते हैं, ये बात याद रखेंगे। ये दोनों में अंतर आपको समझ में आ गया। कैबिनेट मंत्री जो होते हैं वो कैबिनेट के सदस्य होते हैं, लेकिन जो मान जो जो राज्य मंत्री होंगे उनका स्वतंत्र प्रभार रहेगा, उनका भी अलग अलग मंत्रालय विभाग रहेंगे, लेकिन वो कैबिनेट के सदस्य नहीं रहेंगे। ये आप अच्छे से ध्यान में रखेंगे, दोनों में ये अंतर है। उसके बाद से उनके बैठक में भी भाग नहीं लेते हैं, ठीक है। लेकिन एक कंडीशन है, अगर राज्य मंत्री को कैबिनेट, ठीक है, विशेष रूप से यदि बुलाती है तब वो लोग भाग लेते हैं, बस राज्य मंत्री में यही है। उसके बाद अगला आता है उपमंत्री, ठीक है। उपमंत्री में इन लोगों को स्वतंत्र स्वतंत्र प्रभार भी नहीं देते हैं, और ये जैसे कैबिनेट राज्य मंत्रियों के उनका जो प्रशासनिक कार्य है, ठीक है, प्रशासनिक, राजनीतिक, संसदीय जो कार्य हैं केवल उनकी सहायता के लिए ये लोग रहते हैं, ठीक है। तो ये लोग कैबिनेट मंत्री, कैबिनेट के सदस्य नहीं होते, ना ही उनमें भाग लेते हैं, बैठक में भी भाग नहीं लेते हैं। तीनों में छोटा सा डिफरेंट है। देखिए कैबिनेट मंत्री जो होगा उसके पास अपना मंत्रालय होगा, वही खुद वो कैबिनेट का सदस्य होगा, भाग भी लेगा। राज्य मंत्री में क्या होगा, वो उसका स्वतंत्र प्रभार होगा, लेकिन कैबिनेट का वो सदस्य नहीं रहेगा, साथ में वो बैठक में भाग नहीं लेगा। वो भाग तभी लेगा जब उसको विशेष रूप से बुलाया जाए। लेकिन उप मंत्री जो होता है उसके पास कोई स्वतंत्र प्रभाव भी नहीं होता है, प्रभार नहीं होता है, ठीक है, कैबिनेट का सदस्य भी नहीं होता है और कैबिनेट के बैठक में भी ये भाग नहीं लेता है। तो ये आपको याद रखना है इतना चीज़। और ये किस लिए रहेगा, मंत्रियों का जो जो भी प्रभार, जो भी इनका मंत्रालय है उनकी सहायता के लिए ये लोग रहते हैं। ये उप मंत्री के बारे में मैं बात कर रहा हूँ। तो ये पूरी जो हो गई ये ये mantriparishad की संरचना हो गई है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे आगे मंत्रिमंडल। ये कैबिनेट जो होता है मंत्रिमंडल, ठीक है, जो अभी हम लोग कैबिनेट में भाग नहीं लेते हैं, ये सारी चीज़ें जो समझ रहे हैं हम लोग, ये कैबिनेट क्या है हम लोग देखिए यहाँ पे समझिएगा, ठीक है ना। एक ये mantriparishad है, ठीक है, और एक है मंत्रिमंडल। यहाँ पे देखते हैं, देखिए हम लोग थोड़ा सा समझते हैं इसको अच्छे से, ये काम नहीं कर रहा है इसमें। देखिए ये जो है, अभी मुझे थोड़ा सा एक पेन टैब भी लेना है, लेकिन अभी मैं ले नहीं पा रहा हूँ, उससे बहुत अच्छे से मैं समझा पाऊँगा। देखिए जो हम लोग mantriparishad और मंत्रिमंडल का जो हम लोग डिफरेंस समझ रहे हैं ना, उसको थोड़ा सा समझते हैं। देखिए ये हमारा जो है ना वो mantriparishad है, ठीक है, ये बड़ा सा जो भाग है ये mantriparishad है। इसके अंतर्गत जो आता है ये छोटा सा जो भाग है ये ये इसी के अंदर है, ये ये है मंत्रिमंडल। देखिए mantriparishad, तो परिषद यहाँ पे मंत्री के साथ परिषद जोड़ दिया गया है। थोड़ा सा लॉजिक याद रखें तो कंफ्यूजन नहीं होगा। mantriparishad यानी परिषद एक तरीके से बड़ा क्षेत्र जैसा लग रहा है ना, परिषद एक बड़ा सा क्षेत्र, यानी कि जब मंत्री के साथ परिषद जुड़ा हुआ है उसको हमेशा याद रखेंगे कि एक बड़ा सा क्षेत्र, मंत्रिमंडल एक छोटा सा मंडली, ठीक है। तो ये दोनों में डिफरेंस होता है, आप इसको ध्यान में रखेंगे, ठीक है। आगे हम लोग दोनों में डिफरेंस समझेंगे। देखिए जो mantriparishad होता है उसको हम लोग घर बोलते हैं। अब आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। हम लोग ये जो बड़ा सा क्षेत्र है एक तरीके से ये एग्जाम्पल के लिए घर है समझ लो, ये mantriparishad है, परिषद। और उसके अंतर्गत घर के अंदर एक छोटा सा जो किचन होता है वो है मंत्रिमंडल, ठीक है। तो ये दोनों में ये डिफरेंस है, ठीक है ना।
चलिए अब देखते हैं मंत्रिमंडल की क्या भूमिका होती है। उसके बाद से हम लोग दोनों में डिफरेंस जब देखेंगे तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा हम लोग को। देखिए थोड़ा सा इसको समझिए, क्योंकि सबसे मुख्य मंत्रिपरिषद के अंतर्गत जो मंत्रिमंडल होता है ना, सबसे उसकी मुख्य भूमिका उसी की होती है। देखिए सबसे पहला इसका ये है कि राजनीतिक प्रशासनिक व्यवस्था में उच्चतम निर्णय लेने वाली ये एक संस्था है। दूसरा इसमें देखेंगे कि केंद्र सरकार की मुख्य नीति निर्धारक अंग है। नॉर्मली बस इसको समझिए, बस ज़्यादा जरूरत नहीं है इसमें, लेकिन दोनों में डिफरेंस बस आप अच्छे से याद रखना। तीसरा देखिए केंद्र सरकार की उच्च कार्यकारिणी है, ठीक है। फिर आ, ये केंद्रीय प्रशासन की मुख्य समन्वयक है। यह राष्ट्रपति की सलाहकारी संस्था है और ये जो परामर्श देगा वो राष्ट्रपति के ऊपर बाध्य होगा। यही इसी को हम लोग कैबिनेट कहते हैं, ठीक है ना। यह मुख्य आपदा प्रबंधक है और सभी आपातकालीन स्थितियों से निपटने में निपटती है, यानी कि, ठीक है। देखिए इसी के बारे में सभी बड़े विधायी और वित्तीय मामलों से भी मामलों का भी ये काम करती है। उसके बाद से आठवां, उच्च उच्चतम न्यायालय उच्चतम स्तर पर जैसे संवैधानिक अधिकारियों और सचिवालय सचिवालय प्रशासकों की नियुक्ति का भी नियंत्रण करती है, ठीक है। और विदेश नीति, विदेशी मामले, जो भी सारी चीज़ें ये मंत्रिमंडल ही संभालती है। हम लोग ज़्यादातर इसको कैबिनेट बोलते हैं। तो कैबिनेट और मंत्रिमंडल ये दोनों शब्द को अच्छे से आप याद रखेंगे। कैबिनेट कैबिनेट जो है वो इंग्लिश है और मंत्रिमंडल हिंदी है, इसी का जस्ट है ना। तो इसको अलग अलग डिफरेंट नहीं करेंगे। ये मंत्रिमंडल का मतलब कैबिनेट होता है, ठीक है। और मंत्रिपरिषद देखिए अब हम दोनों यहाँ पे देख लेंगे, दोनों का जो अंतर है उसमें बेसिक अंतर क्या है उसको देख लेंगे। देखिए mantriparishad यानी कि council of ministers, ठीक है। तो ये एक आपको बहुत बड़ा लग रहा है ना, ठीक है, परिषद जैसा एक बड़ा सा लग रहा है, जबकि मंत्रिमंडल केवल एक कैबिनेट छोटा सा। तो इन दोनों में ये अंतर अब हम लोग देखते हैं। देखिए जो mantriparishad है वो एक बड़ा निकाय है, ठीक है, यानी कि वो एक घर है समझिए, ठीक है। उसके अंतर्गत साठ से सत्तर मंत्री होते हैं, ठीक। और वहीं पे जो मंत्रिमंडल होगा वो एक छोटा सा निकाय है, उसके अंतर्गत केवल पंद्रह से बीस मंत्री होते हैं, ठीक। ये पहला दोनों में अंतर। उसके बाद से इसमें मंत्रियों की तीन श्रेणियां होती हैं, ठीक है ना, कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री, उप मंत्री, ठीक है। जबकि ये क्या होता है, ये केवल कैबिनेट मंत्री शामिल होते हैं, अतः यह mantriparishad का एक भाग है। हम लोग अभी जो mantriparishad देखे थे, ये mantriparishad हम लोग जब पढ़ रहे थे तो उसमें ये तीन श्रेणी देखे थे। एक कैबिनेट मंत्री, देखो यहाँ पे आ गया ना, ये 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 कैबिनेट मंत्री जो है, जो ये हम लोग पढ़ रहे हैं कैबिनेट, वो इसके अंतर्गत आ गया पहले भाग में। फिर राज्य सचिव है, राज्य मंत्री हैं, उसके बाद से उप मंत्री हैं। तो ये हम लोग इसी के अंतर्गत पढ़ रहे हैं। तो इसीलिए यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि जो मंत्रिमंडल है वो क्या है, मंत्रिपरिषद का ही एक भाग है, ठीक है ना। उसके बाद से तीसरा देखिए, यह सरकारी कार्यों हेतु एक एक साथ बैठक नहीं करती है और इसका कोई सामूहिक कार्य नहीं है। जबकि इसमें क्या होता है कि इसका ये लोग पूरा सामूहिक कार्य ही करते हैं और ये सब एक साथ मिल करके ही काम करते हैं। इनका बैठक एक हफ्ते में एक बार होता ही है, ठीक है ना। तो ये एक निकाय की तरह काम करती है और ये सामान्यतः हफ्ते में एक बार बैठक करती है और सरकारी कार्यों का निर्णय एवं कार्य करती है। पूरा सामूहिक रूप से हम लोग मिलजुल करके काम करते हैं, एक ग्रुप जैसा। तो ये हो गया मंत्रिमंडल। उसके बाद से देखिए फिर मंत्रिपरिषद में, ठीक है, इसे सभी शक्तियाँ प्राप्त हैं लेकिन कागजों पर, यानी कि नॉर्मल तरीके से सभी प्राप्त हैं, लेकिन उसका यूज कौन करता है, उसका यूज करता है कैबिनेट। वास्तविक रूप से mantriparishad की शक्तियों का प्रयोग करता है। mantriparishad ये है, इसको सारी शक्तियां भी प्राप्त हैं, लेकिन उसके अंतर्गत जो कैबिनेट, ये जो कैबिनेट मंत्री है ना, ये लोग असली उसके पूरे शक्ति का उपयोग करते हैं। पांचवा डिफरेंस देखते हैं, इसके कार्यों का जो निर्धारण है मंत्रिमंडल करती है, ठीक है, समझ रहे हैं आप। ये mantriparishad एक बड़ा है, लेकिन घर में क्या बनना है वो वो क्या है, वो किचन डिसाइड करता है ना। तो उसी तरीके से यहाँ पे है, ये जो मंत्रिमंडल है वो किचन है, वो mantriparishad के अंतर्गत क्या काम करना है क्या नहीं है, सारे को सारे चीज़ों का जो है मैनेजमेंट मंत्रिमंडल करता है, ठीक है। और ये जो निर्णय लेता है वो सभी के लिए बाध्य होता है, ठीक है। उसके बाद से छठवां देखिए, ये मंत्रिमंडल के निर्णयों को लागू करती है और ये mantriparishad द्वारा अपने निर्णयों को अनुपालन अनुपालन का देखरेख करती है। सातवां अंतर क्या है, ये एक संवैधानिक निकाय है। सबसे मुख्य बात आप याद रखना, बाकी भले ही भूल जाना, ये याद रखना कि जो mantriparishad है ना वो संविधान के अंतर्गत है। हम लोग देखें ना पचहत्तर चौहत्तर, ये जो दो आर्टिकल देख रहे थे, जिसमें पचहत्तर का एक पूरा मंत्रियों के बारे में है, जबकि चौहत्तर स्पष्ट रूप से कहता है कि एक mantriparishad होगा और उसी के सलाह के निर्णय पर जो राष्ट्रपति हैं वो काम करेंगे, सहायता करेंगे। जो mantriparishad है वो राष्ट्रपति का सहायता करेंगे। तो इस तरीके से स्पष्ट रूप से यह है कि जो mantriparishad जो है वो संविधान के अंतर्गत है, यानी कि संवैधानिक निकाय है। जबकि जो मंत्रिमंडल है वो अनुच्छेद बावन में उन्नीस सौ अठहत्तर में उन्नीस सौ अठहत्तर में जो चवालीसवां संविधान संशोधन हुआ ना, उसके अंतर्गत ये मंत्रिमंडल यानी कि कैबिनेट बनाया गया।
तो ये मेन जो अंतर है उसको थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। और देखिए ये सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। हम लोग बहुत बार देखे हैं mantriparishad लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, ठीक है। लेकिन जो ये mantriparishad जो है वो लोकसभा के प्रति सामूहिक जिम्मेदारी को जिम्मेदारी को लागू करती है, यानी कि ये भी mantriparishad के अंतर्गत है और सबसे मुख्य काम ये मंत्रिमंडल कर रही है। तो इसका जो है कि हमेशा जो है वो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी बने रहें, उसका मैनेजमेंट मंत्रिमंडल करती है। तो ये दोनों में अंतर हम लोग अच्छे से समझ गए हैं ना। आप कभी भी याद रखेंगे, परिषद से ले जोड़ करके याद रखेंगे तो काफ़ी अच्छे से आपको याद रहेगा कि हाँ जो परिषद है वो बड़ा है, मंडल है मतलब छोटा है। तो इस तरीके से दोनों में अंतर है। और ये तो हमारा समाप्त हो गया, ठीक है। ये भी काफ़ी अच्छे से आप समझ गए, इसका बहुत अच्छे से आप NOTS बना सकते हैं। इसमें बेसिक जो चीज़ें हैं केवल दो आर्टिकल है उसको ही बता दिया। और जो इसका बेसिक जो है mantriparishad का जो संरचना है और mantriparishad और मंत्रिमंडल, बस इसमें इतना ही रहता है, इतना ही को हम लोग अच्छे से समझना रहता है और हम लोग इसको अच्छे से समझ गए। और आप इसका अच्छे से NOTS भी बना सकते हैं, ठीक है। तो ये भी कंप्लीट हो गया। फिर अगले दिन इसका जो क्वेश्चन आंसर है उसको देख लेंगे, ठीक है। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।